विक्की कौश्ण और सारा आलिखान की फिल्म की शूटिंग पिछले कई दिनों से इंद ओर में चल रही है। लेकिन इस शूटिंग के कारण कॉलेज की परिक्षाय प्रभावेत हो गई है। जिहां मामला इंदोर के क्रिश्टिन कॉलेज का है जो है इस फिल्म के शूटिंग चल रही है। शूटिंग के कारण परिक्षा देने आए बच्चों को कॉलेज में प्रवेश नहीं दिया गया और इससे यहां हंगामी के स्तिती बन गई। विवाद के चलते बच्चों को कुछ मिनिट पहरी ही प्रवेश दिया गया जिससे सारी विवस्ताय गरवड़ा गए और बच्चे परिशान होते रहे। पुरे घटना करम में सवाल उठाया गया कि परिशा वाले दिन कॉलेज में शूटिंग के पर्मिशन क्यों गया जब कॉलेज में जारी फिल्म शूटिंग के कारण बच्चों को प्रवेश नहीं दिया गया। पहले कॉलेज ने भीतर प्रवेश दिया जिससे कई बच्चे अपनी क्लास और सीट के लिए परिशान होते नजर आए। परिशा के बावजूद कॉलेज में बैचक विवस्था के जानकारी देने के लिए ना तो कोई बोर्ड लगाया गया और ना ही कोई जुम्मिदार स्टाफ नजर आया। यहां के जो है वो बोल रहे है कि कोई भी टेबल पर जाके बैठ जाओ तो इससे चाट डी एवीवी को बच्चों ने ऑनलाइन एक्जाम यहां ओपन बुक लेने के लिए वोला तो उसमें क्या गलत बोला है यहां पर यहां से यहां पर किसी भी प्रकार की वश्था नहीं ह यहां पर जैसे पहली बात यहां पर सबसे पहले का नाम लिगाता है क्योंकि यहां पर फिल्म की शूटिंग चल रही है और यहां पर कोई कुछा नहीं है तो उसको यह कॉले जुड़ने पहली बात आसमाद है कि कोई सोसल डिस्टेंसिंग नहीं है हम यहां तो किसी प्रकार का रोल नमबर ऐसा कुछ दोक्यमेंटेशन होता हो नहीं है तो यहीं का हूं लेकिन बहुत सारे लोग यहां पर जैसे वीवा उमरिया बादी सिप्री साहा है कि किसी पर रोल नमबर नहीं हो रहा है यहां पर सर देखिए सोसल डिस्टेंसिंग फोलो नहीं हो रहा है अधर इस पूरी मामले पर कॉलिज प्रबंदन का रवया बेहत गैर जिम्मेदारा ना नज़र आया प्रबंदन ने हो व्यवस्थाओं के लिए बच्चों को ही जिम्मेदार बताया परिक्षा वाले दिन शूटिंग के परमिशन के सवाल पर प्रबंदन ने कहा कि शूटिंग के लिए बहुत पहली ही परमिशन दे गई थी जबकि परिक्षाओं का लेकर शेड्यूल बाद में जारी किया गया शूट करते हैं और से अंशल मुकाति के रिपोर्ट